नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का पीटी न्यूज़ अफेयर्स में, PT education में। आज हमारा सेशन नंबर है 188। धीरे धीरे डबल सेंचुरी की ओर बढ़ रहे हैं। पढ़ के आपको कैसा लग रहा है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा, बताइए ज़रूर। आर यू एंजॉइंग और नॉट? हर तरीके का टॉपिक हमने डिस्कस किया, चाहे वो G N C T D bill हो, चाहे वो सिगरेट स्मगलिंग के ऊपर हो, चाहे वो सुएज कैनल के ऊपर हो। अभी सुएज कैनल का रास्ता वैसे खुल चुका है, राइट। हर चीज़ों को लेके हमने डिस्कस किया है। आज भी उस कड़ी में हम एक नए टॉपिक को ऐड कर रहे हैं। कल हमने निसार मिशन को डिस्कस किया था। निसार मिशन क्या है? NISAR mission, NISAR mission is a joint earth observatory mission of which NASA and ISRO, right. So आज का जो हमारा टॉपिक है वो है होयसाला इंस्क्रिप्शंस। होयसाला आप जानते हैं कर्नाटक में जो थे, जिन्होंने एक डायनेस्टी थी होयसालास, तो उन्होंने कुछ टेम्पल्स बनाए, उनके कुछ इंस्क्रिप्शंस अभी आए हैं। द हिंदू के जो संस्करण है उसमें ये लेख छपा था, तो मुझे लगा क्यों नहीं आज इस पर एक, एक आपको एक राइटअप दिया जाए, एक आपको एक डिटेल्ड एनालिसिस दी जाए। रिलेटेड है आपका current events of national and international importance, art and culture और टेम्पल आर्किटेक्चर सबसे मुख्य परीक्षा की अगर बात करें मेंस पेपर की, तो जीएस पेपर वन से पूरा का पूरा रिलेटेड है। ये वो आर्टिकल है, right. Hoysala inscription found near Arsikere, right. Special correspondent की तरफ से लिखा गया है ये, कुछ बातें कही गई हैं, कर्नाटक का एडिशन है। चलिए देखते हैं क्या क्या है पूरा, मैं आपको पूरी तरीके से इसकी एनालिसिस करके दिखा दूंगा। और ये रहे वो सारे बिंदु। देखिए इतने कम में हम इसको लेके आते हैं, इसका कारण सिर्फ इतना है। सबसे पहले अगर आप इसे मोबाइल में अगर अपने देख रहे हो तो मोबाइल को लैंडस्केप मोड पे कर लीजिएगा, पोर्ट्रेट मोड पे ना देखें, वरना तो फ़ॉन्ट्स काफ़ी छोटे छोटे आपको दिखाई देंगे। आप लैंडस्केप मोड में देखेंगे तो आपको काफ़ी बेटर रहेगा। साथ ही साथ अपने कुछ कॉपी वगैरह, पेन वगैरह या छोटा सा एक पेज ले लीजिए जिसमें आप ये सारे पॉइंट्स फटाफट लिख दीजिए, क्योंकि देखिए प्रीलिम्स में बहुत कुछ चीज़ें पूछी जा सकती हैं। पढ़ाने को तो टेम्पल के ऊपर, होयसालास के ऊपर तो पता नहीं क्या क्या पढ़ाया जा सकता है कि छः महीने तक तो होयसाला ही नहीं खत्म होगा, राइट। लेकिन हमारा यहाँ जो मकसद है या आप जो इस प्लेटफॉर्म पे आए हैं वो सिर्फ इसीलिए आए हैं ताकि आपका चुटकियों में काम हो जाए। तो चुटकियों में काम के लिए एक बिल्कुल ब्रीफ चीज़ें हम आपके लिए निकाल के लेके आते हैं। साथ ही साथ ये जो आर्टिकल है इससे जो अलग इनपुट होने चाहिए वो भी मैं इसमें एडअप कर देता हूँ research वगैरह करके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला बिंदु हमारा है कि तीन तरीके के टेम्पल आर्किटेक्चर देखे जाते हैं। कौन कौन से हैं भैया? नगर, द्रविड़ और वेसारा। ये है, दिस इज कॉल्ड नगर। ये जनरली नॉर्थ इंडिया में फाइंड किया जाता है। तो आप में से जितने लोग नॉर्थ इंडिया में, दिल्ली में रह रहे हैं, उत्तराखंड में रह रहे हैं, हिमाचल में रह रहे हैं, तो उधर के मंदिर अगर आप देखेंगे तो वो कुछ इस तरीके के मंदिर आपको दिखाई देंगे, राइट। अगर बात करें नेक्स्ट तो द्रविड़ स्टाइल है, ये साउथ में देखे जाते हैं।
राइट, ये साउथ में देखे जाते हैं। इन दोनों का जो मिक्स वर्जन है वो हमारा होता है वेसारा। हाइब्रिड मिक्सिंग होती है कि थोड़ा सा नगर और थोड़ा सा द्रविड़, राइट, उसे कहते हैं वेसारा स्टाइल। तो वेसारा क्या है? Mix of Nagar plus Dravid and mostly found in Deccan areas. तो डेक्कन में ज़्यादातर फाउंड किए जाते हैं। कर्नाटक की अगर बात की जाए, Hoysalas of Karnataka became more prominent and centred at Mysore after Cholas and Pandyas. तो चोला और पांड्यों के राज के बाद होयसाला का भी एक समय आया कर्नाटक में, उन्होंने अपना जो गढ़ था वो मैसूर में बनाया। और जैसे पिछले के जो थे, जैसे चोला, पांड्यास, चेरास, इन सब लोगों ने टेम्पल आर्किटेक्चरशिप के ऊपर बहुत सारे काम किए। सिर्फ और सिर्फ ये नहीं था कि ये लोग लड़ाई ही करते थे, एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट भी संभालते थे, प्रजा को कैसे देखना है, किस तरीके से अपने बही खाते वगैरह और अकाउंट डिपार्टमेंट, किस तरीके से अपने मिलिट्री मैनेजमेंट, ये सब किस तरीके से कर रहे थे, उस सबकी जानकारी भी होती है। तो साथ ही साथ ये लोग क्या करते थे, ये लोग टेम्पल आर्किटेक्चरशिप को भी बढ़ावा देते थे, क्योंकि उस वक्त ये मानना था कि आप राजा हैं और आप राजा हैं। देखिए हो क्या रहा है कि हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा फैक्ट है, वो फैक्ट मैं आपको भी बता देता हूँ कि कैसे एक इंसान पूरे के पूरे मतलब एरिया पे डोमिनेट कर रहा था, यानी जो राजा था वो कैसे लोगों पे डोमिनेट कर जाता था। जैसे आज के समय में तो डेमोक्रेसी है तो ये पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन उस वक्त पॉसिबल था। उस वक्त क्या पॉसिबल था, क्या कहा जाता था आम पीपल को, यानी आम लोगों को ये बोला जाता था कि इसके पास डिवाइन पावर्स हैं, भगवान ने अपनी जगह इसको प्रेजेंट करके भेजा है, so please take a bow before him, right. तो इनके आगे आप नतमस्तक होइए, आप इनकी मतलब पूजा कीजिए, ये आपके राजा हैं। इस बेसिस पे जो है वो पूरा का पूरा रूल करते चलते थे। अब ये जो बेसिस था तो ये राजा के मन में भी डाला गया कि I am the representative of God. तो जो पुरोहित लोग थे, जो इनके मतलब जो सलाहकार कह लीजिए, एडवाइजर कह लीजिए, तो वो इनको बोलते थे कि सर आप मतलब महाराज आपको एक मंदिर का निर्माण करना चाहिए, आपके राज में थोड़ी सी मतलब परेशानी शुरू हो गई है, मंदिर का निर्माण अगर आप करेंगे तो आप बहुत सही हो जाएंगे। तो राइट, तो इस तरीके पे फिर ये टेम्पल आर्किटेक्चरशिप का जो मतलब एक मेन जो गढ़ था वो मैंने आपको बता दिया कि कैसे स्टार्ट हुआ, मंदिर बनने क्यों स्टार्ट हुआ। हालांकि लेटर फेज में देखा गया कि काफी राजाओं ने फिर टेम्पल आर्किटेक्चरशिप तो छोड़ी दी कि ये नहीं बनाते यार अब। तो अगर होयसाला के टेम्पल आर्किटेक्चरशिप की बात की जाए तो इसमें सबसे पहला है आपका गर्भगृह, जिसे इंग्लिश में कहते हैं सैंक्टम सैंक्टोरम। ये एक तरीका का क्यूबॉइड सेल हाउस होता है, सेंट्रली प्लेस्ड मूर्ति ऑन अ पेडेस्टल और पिट, यानी कि जो मंदिर का जो मेन भगवान है ना वो उन्हें वहां रखा जाता है, गर्भगृह, राइट। गर्भगृह जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका मेन जो है ये गर्भगृह होता है, ये पूरा का पूरा क्यूबॉइडल शेप में दिख रहा है आपको, दिस इज कॉल्ड गर्भगृह। थोड़ा सा और व्यू में दिखाते हैं तो यहाँ देखिए ये मंदिर है, ये आपने देखा ही होगा इस तरीके का मंदिर, राइट। ये जो इलाका है दिस इज कॉल्ड गर्भगृह।
क्लियर? चलिए अब आगे बात करते हैं। इसमें एक होता है शिखर। It is a super structure rises over garbhagriha and together with sanctum formed the vimana. अब जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए, ये जो है सिर्फ इसके सीधा ऊपर जाते हुए ये जो बनता है इसको कहते हैं शिखर, और ये जो बन रहा है इसको कहते हैं विमान। इसको क्या कहते हैं? विमाना, राइट। यहाँ पे देख रहे हैं ना, दिस इज कॉल्ड शिखर, ये जो ऊपर की तरफ जा रहे हैं, और यहाँ जो बन रहा है इसको कहते हैं विमान। क्लियर है आपको? चलें आगे। Now amalaka, a ribbed stone which is placed atop the shikhar with the kalash. तो इसको अमलका कहते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, ये रिब्ड स्टोन होता है, यहाँ पे इसे अमलका कहा जाता है। क्लियर? सारा मैं आपके लिए लेके आया हूँ बढ़िया तरीके से, सब समझ में आएगा आपको। Antarala, an intermediate which joins the garbhagriha to an expansive pillared mandap in front mainly faces east and north. तो अंतरला, इसमें अंतरला नहीं है, कोई बात नहीं। अंतरला जो होता है वो क्या करता है कि आपको जो है ना मेन जो आपकी गर्भगृह है उसके पिलर को एक्सपेंड करके मंडप से जो है आपको ज्वाइन करता है। जैसे यहाँ देखिए, ये आपके मंडप को ज्वाइन करता है पिलर के जरिए, तो इसको कहते हैं अंतरला। This is called antarala. Clear? Next हमारे पास है पराक्रम टेम्पल कोर्टयार्ड। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्पल कोर्टयार्ड, ये जो कोर्टयार्ड आपको दिखा रहा है इसे इज कॉल्ड पराक्रम। क्लियर है आपको, समझ में आ रहा? अब यहाँ पे देखिए, मान लीजिए यहाँ पे अगर गर्भगृह होगा तो इसके ऊपर ये शिखर जा रहा है, ये विमान आ गया, ये कलश है, यहाँ पे रिब्ड स्टोन है। बिल्कुल आसान है, कोई मुश्किल बात नहीं है इसमें। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल इसके देख लेते हैं कि जो होयसाला टेम्पल आर्किटेक्चरशिप के कुछ एग्जाम्पल हैं क्या सर? यस, सबसे पहला है बेलूर केशवा टेम्पल्स, जिसे विष्णुवर्धन ने 1117 में बनाया था। किस लिए बनाया था? चोला के खिलाफ ये जीते थे तालकड़ की लड़ाई में, तो उसको मतलब सेलिब्रेट करने के लिए, कमेमोरेट करने के लिए उन्होंने ये बेलूर केशवा टेम्पल बनाया। फिर होयसालेश्वर एंड केदारेश्वर टेम्पल भी है। सोमनाथपुरा चिनाकेश्वर टेम्पल जो कि 1286 में बनाया गया, जो कि एक होयसाला के जो कमांडर थे सोमनाथ, उन्होंने इसका निर्माण करवाया। और टेम्पल्स लाइक बेलूर केशवा, हेलेबिड और सोमनाथ तेश्वरा, ये सब के सब जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट के स्टेटस के लिए नॉमिनेट किए जा चुके हैं। अभी तक स्टेटस मिला नहीं है, लेकिन नॉमिनेशन पे ये लोगों ने अपना नाम दिया हुआ है। तो ये भी लगे हाँ, तो कुछ एक फैक्ट मैंने आपको बता दिया। ये सारे आपको क्लियर है, वीडियो को पॉज करके अच्छे से देख लीजिएगा। This is your mandap and this is your ardha mandap, right. अब यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये आपका पूरा मंडप होता है, ये जो आगे की तरफ ये आता है ना पूरा इलाका, दिस इज योर मंडप, राइट। चलिए अब आते हैं हम आज के अपने एक फैक्ट पे। Researchers finds new butterfly species. वो लोग जो बटरफ्लाई की, की स्टडी करते हैं उनको क्या कहा जाता है? आज का पहला सवाल, कि जो लोग बटरफ्लाई की स्टडी करते हैं उन लोगों को आप क्या कहेंगे, ये आपका पहला सवाल है, राइट। तो एक नई डिस्कवरी हुई है स्पीसीज की, that is Nacaduba Singhala Ramaswamy Sadasivan 2021 in the Agasthyamala in the Western Ghats, Western Ghat में, decade ago has now found the place in journal of threatened taxa. The new taxon of Lecanid butterflies belonging to the Nacaduba genus, ध्यान रखिएगा ये नाम आ सकता है प्रीलिम्स में। Recently Nacaduba Singhala Ramaswamy is in the news, it is related to, ये सवाल ऐसे बनते हैं, राइट। तो ध्यान रखना है आपको। Had been first sighted by a team comprising Kale Sadasivan and Baju के representing the Travancore Nature History Social, Rahul Khot of Bombay Natural History Society वगैरह वगैरह। इसको पढ़ के पॉज करके आराम से पढ़ लीजिएगा। तो मतलब मेरा यहाँ पे मकसद था आपको ये नाम इंट्रोड्यूस कराने का, that is Nacaduba Singhala Ramaswamy Sadasivan. Clear है? चलिए आज का जो क्विज है वो कर लेते हैं। क्विज नंबर थ्री हमारा आज का क्वेश्चन क्या है? नगर, द्रविड़ एंड वेसारा आर क्या चीज है ये? Three main racial groups of Indian subcontinent, three main linguistic division into which languages of India can be classified, three main styles of Indian temple architecture, three main musical gharanas prevalent in India. Right, बहुत आसान होगा लेक्चर करने के बाद तो ये आपको बहुत इजी लग रहा होगा। और मैं आपको बता दूं कि ये एक्चुअल प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, यूपीएससी का क्वेश्चन है 2012 का, प्रीलिम्स 2012 का ये क्वेश्चन है। और करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, आप में से काफी लोग गेस कर चुके होंगे। So the right answer is option C, three main styles of Indian temple architecture, Nagara, Dravida, Vesara. Clear है? चलिए तो आज का सेशन हमारी तरफ से इतना ही। इंटरेस्टिंग लगा, मजा आया आपको? आइए खुद को एनरोल कीजिए इकोनॉमी क्रैकर के कॉम्बो कोर्सेज में। 8 मई से शुरू हो रहा है, पीछे मत रहिएगा, करके दिखाएंगे कि स्पीड बिल्कुल हाई रखिए। साथ ही साथ पीटी के सब्सक्रिप्शन कोर्सेज ऑन है, आप यूट्यूब से चाहें तो यूट्यूब से कनेक्ट कर सकते हैं, वेबसाइट से चाहें तो वेबसाइट से कनेक्ट कर सकते हैं। 1 महीने का सब्सक्रिप्शन भी है, 6 महीने के सब्सक्रिप्शन भी है। Ideals for professional civil services aspirants, MBAs and college students. साथ ही साथ Current Affairs की एनुअल कंपाइलेशन 2020 आ चुकी है, क्विक रिवीजन का समय आ चुका है। अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं दिए हुए लिंक पर जाकर अपने कंपाइलेशन को खरीदें, पढ़ें और आगे बढ़ें। इसी तरीके से हम मिलते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे। टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।